जय हिंद दोस्तों, A to Z live growing India में आपका स्वागत है। तो चलते हैं कक्षा आठ का ये बारहवां अध्याय है, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन अठारह सौ पचासी से उन्नीस सौ सैंतालीस तक सबसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन यहीं से पूछा जाता है। तो इसमें एक पार्ट मैंने ऑलरेडी कवर कर दिया है, तो आप उसको जाकर देख सकते हैं। आप पूछेंगे कहाँ पर जाकर देखना है, तो उसका प्लेलिस्ट मैं बना दिया हूँ, तो वहाँ से जाकर देख सकते हैं। तो पहले देखिए कहाँ से जाकर देखना है। तो देख सकते हैं A to Z live growing India आपको जैसे आप टाइप करोगे तो आपको ये मेरे फ़ोटो के साथ ये आपको कंटेंट दिख जाएगा। तो ये साथ में आपको जितने भी हैं, जैसे हिंदी व्याकरण के लेक्चर चौदह लेक्चर लिया गया है, ईवीएस का नाइन लेक्चर लिया गया है, प्लेलिस्ट आपको यहाँ पर दिखने को मिल रहा होगा। और टोटल थर्टी लेक्चर मैथ्स और रीजनिंग का पूरे छः सेट मैंने कवर कर दिया, टोटल बीस सेट है, छः सेट मैथ्स और रीजनिंग का जीरो लेवल का मैंने कंटेंट कवर किया है। और ये है आपका S C R T B T B C class कक्षा आठ का मॉडर्न हिस्ट्री, तो इसमें मैंने लेक्चर लिया है, आप उसको जा कर के ओपन कीजिएगा तो फर्स्ट ये वीडियो मिलेगा जो कि उनतीस मिनट का ऑलमोस्ट है, तो वहाँ से जाकर के आपको कंटेंट सारा मिल जाएगा। एक एक चीज़ जाकर के देखिए और उसके बाद जब देखिए और भी मैंने कवर किया है, जैसे कक्षा सिक्स का हो गया अतीत बिहार, ये अतीत हमारा अतीत, ये सारी चीज़ें इसमें मैंने थंबनेल नहीं डाला है, थंबनेल जल्दी इसको कवर कर देंगे। ये सारी चीज़ें जाकर के कक्षा सिक्स का टोटल लेक्चर तेरह तेरह चैप्टर है, चौदह चैप्टर, उसको मैंने कवर कर दिया। बिहार टीचर्स के जो जितने भी इंपॉर्टेंट है इसको जाकर के एक बार गो थ्रू कर लीजिएगा। चलिए इस कंटेंट पर अब चलते हैं। तो लास्ट जो मैंने कवर किया था टोटल स्वराज की चाहत तक, जैसे कि ये लाल बाल पाल हैं जो कि आपको मैंने बता दिया था, इसकी आप जा कर के वो लास्ट वीडियो में देख लीजिएगा। अब हम नेक्स्ट चलते हैं। स्वराज मेरा जन्म सिद्ध अधिकार है, इसको मैं और मैं से लेकर रहूँगा। ये किसका कथन है? तो बाल गंगाधर तिलक ने कहा था। इन नेताओं ने गांव-गांव जाकर के संगठित और स्वराज की स्वदेशी की महानता को बल दिया है। चलिए अब नेक्स्ट पर चलते। तो आपको बता देना चाहूँगा कि जो भी लोग हैं सिक्स टू एट से आप वन टू फाइव के लिए फाइट कर रहे हैं, तो एटलीस्ट आपको जो है वन से लेकर के एट तक का S C R T book ही आपको पढ़ना है और एक स्टोरी फॉर्म में आप देख लीजिए तो इसको आप वो बहुत हेल्पफुल रहेगा। चलिए सीधे कर चलते हैं। बंग भंग स्वदेशी आंदोलन, लॉर्ड कर्जन ने राष्ट्रीय आंदोलन को कमजोर करने के लिए उन्नीस सौ आठ, उन्नीस सौ पाँच ईस्वी में बंगाल के विभाजन का आदेश निकाला, ताकि वो हम लोग लड़ते रहें, हिंदू मुस्लिम करते रहें और ये अपने मजे लेते रहते हैं। अंग्रेज का यह नीति अब लास्ट में कारगर सिद्ध हुआ कि फूट डालो और राजनीति करो। तो इस तरह से स्टोरी के फॉर्म में आप देखना है। प्रार्थना प्रतिबंधन की नीति क्या है, शिक्षकों से सर्चक। चलिए नेक्स्ट है। उस समय बंगाल के अंतर्गत बांग्लादेश, पश्चिम बंगाल, उड़ीसा, बिहार और झारखंड के प्रदेश थे, यानी ये सारे सम्मिलित ही थे जो कि बंगाल के नाम से जाना जाता था। उन्नीस सौ पाँच में आप समझ लीजिए, आप उन्नीस सौ पाँच में पहुंच चुके हैं। अंग्रेजों का तर्क था कि चूँकि ये प्रांत काफ़ी बड़ा है और प्रशासनिक सुविधा के लिए बंगाल का विभाजन अनिवार्य है, ये उनका तर्क था। लेकिन इस विभाजन के पीछे छिपी हुई मंशा थी कि एकीकृत बंगाल जो कांग्रेस अथवा राष्ट्रीय आंदोलन का गढ़ था, उसे सामुदायिक आधार पर हिंदू में बहुल पश्चिम बंगाल, बिहार, झारखंड और उड़ीसा में और मुस्लिम बहुल पूर्वी बंगाल को दूसरे से विभाजित किया जाए। मतलब कि वो पीछे की मंशा उनकी थी कि दोनों में लड़ाई करा दें, हिंदू मुस्लिम करा दें। हिंदू के राज्य जो थे उसमें बिहार, झारखंड, उड़ीसा में देखने को मिलता था, वो अभी भी देखने को मिलता है। मुस्लिम जो है पूर्वी बंगाल से विभाजित कर करके जिसे अब बांग्लादेश में चला गया है। इस विभाजन में बंगाली भाषा क्षेत्र को दो भागों में विभाजित किया गया है और विभिन्न भौगोलिक एवं भाषीय स्थिति रखने वाले बिहार, उड़ीसा एवं झारखंड को पश्चिम बंगाल के अंतर्गत रखा गया। पश्चिम ये देखेंगे तो इस तरह से आपका जब डायग्राम बनता है तो इस तरह से आपका डायग्राम बन करके तैयार हुआ। तो यानी पश्चिम के पार्ट को इस साइड के जो पार्ट को इधर से जो पार्ट था उसको बांग्लादेश और इधर का भी पार्ट को बांग्लादेश कर दिया गया और इधर बिहार और फिर झारखंड और ये फिर उड़ीसा यहाँ पर निकल के आ जाती है। तो इस तरह से आप देखेंगे तो हम मैप जब बिहार का मैप पढ़ाएंगे तो उसमें आप अच्छे से समझ पाएंगे। नेक्स्ट हम क्लास लेंगे आप डिजिटल चैनल पर, डिजिटल बोर्ड पर। चलिए चलते हैं। इस विभाजन में बंगाली क्षेत्र को दो विभाजन में कर दिया, ये मैंने बता दिया आपको, रखा गया। राष्ट्रीय राष्ट्रवादी एवं भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने कांग्रेस के इस कार्य का विरोध किया। नहीं, इसमें जितने भी राष्ट्र जो चलते राष्ट्रवादी थे, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस उसमें उत्सर्जित हो गया था। यानी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना जो अठारह सौ पचासी में हुआ था एवं के अथी में बी सी चंद्र बोस जो है उसके प्रथम अध्यक्ष चुने गए थे। तो वो काफ़ी आगे तक बढ़ चुके थे, लगभग बीस साल के आसपास उनके हो चुकी थी। तो वो अपनी बातें और राष्ट्रवादी जितने भी पढ़े लिखे उसमें वर्ग थे वो इनका विरोध कर रहे थे। तो 15 अक्टूबर 1905 को विभाजन लागू होने के दिन समूचे बिहार बंगाल में शोक दिवस मनाया गया है। तो आप क्वेश्चन भी आता है, शोक दिवस कब मनाया जाता है, तो 16 अक्टूबर 1905 ईस्वी को। क्वेश्चन यहीं से आएगा, ये आप कंटेंट अगर नहीं देखते हैं क्वेश्चन यहीं से ऑब्जेक्टिव बना करके दिया जाता है। चलिए ये बार बार इसको मैं दोबारा बोल देता हूँ। सोलह अक्टूबर 1905 को विभाजन लोगों होने के दिन समूचे बंगाल में शोक दिवस मनाया गया। क्वेश्चन आएगा बंगाल में शोक दिवस किस दिन मनाया गया, तो सोलह अक्टूबर 1905 को। लोगों ने क्या किया, लोगों ने उपवास रखा यानी कि व्रत रखा, कुछ भी खाना पीना नहीं खाया। बंगाल की गलतियों में बन गलियों में जो बंगाल की गलियों में वंदे मातरम के नारे गूंज उठे। कलकत्ता के टाउन हॉल में एक सभा हुई जिसमें तिलक भी शामिल थे, वहाँ पर सभा शामिल हुए। लोगों ने विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार एवं स्वदेशी वस्तुओं का उपयोग का संकल्प लिया। छात्रों ने स्कूलों एवं कॉलेजों, वकीलों ने न्यायालयों का बहिष्कार किया, जितने भी थे। स्वदेशी देखिए कहाँ कहाँ तक ये फैलता है, बच्चों तक ये फैल चुका है।
स्वदेशी आंदोलन में महिलाओं ने भी बढ़ चढ़ करके भाग लिया। वहाँ पर स्वदेशी आंदोलन को देश के कोने कोने में राष्ट्रवादियों ने फैलाने का निर्णय लिया। बंगाल से बाहर स्वदेशी आंदोलन का नेतृत्व तिलक और राजपति के हाथों में था। बंगाल से जितने भी बाहर, जैसे लाला लाजपत राय पंजाब के थे और तिलक जो थे महाराष्ट्र से, महाराष्ट्र से, तो भारत के पूरे देश को फैलाने के काम इनको मिला। नेक्स्ट चलते हैं। सरकार ने दमन का सहारा लिया, आम सभाओं का प्रतिबंध। इसमें हम सारे क्वेश्चन भी करने की कोशिश करेंगे। टोटल थर्टी वन पेज है, तो लास्ट तक देखिएगा। क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव इसमें एमसीक्यू जो क्वेश्चन है वो भी करेंगे। अगर आप लास्ट तक बने रहेंगे तो आपको क्वेश्चन समझ आएगी, अदरवाइज आपको शायद नहीं समझ आएगी। तो ये देखिए लास्ट तक, लास्ट तक देख लीजिएगा। चलिए क्वेश्चन फिर से कंटेंट पर चलते हैं। कंटेंट एक बार आप स्टोरी फॉर्म में आप समझ ही रहेंगे तो आंसर भी लगाने में आपको स्थिरता होगी और अच्छे से आप लगा पाओगे। कोई क्वेश्चन, कई लोग एमसीक्यू रटना शुरू कर रहे हैं और, और उस लगाने से उसको कुछ भी फ़ायदा नहीं होगा। जब इस तरह से आप कंटेंट अगर आप एक बार देख के चले जाएंगे तो आपको शायद हेल्पफुल रहेगा। चलिए चलते हैं। लोगों ने विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार, स्वदेशियों का आंदोलन किया, ये सारी चीज़ मैंने बताया। नेक्स्ट है, सरकार ने दमन का सहारा लिया, आम सभाओं को प्रतिबंध लगा दिया, अखबारों पर जमा। दमन का मतलब होता है कि उस पर प्रतिबंध लगाना, वो चीज़ें जो आज भी देखने को मिलती है सरकार की तरफ से होता है दमन लगाना, या फिर कुछ भी चीज़ों को अगर आप जैसे बिहार में ही अभी बिहार शिक्षक लोगों ने अगर अपनी शांतिपूर्वक अपनी बातों रखने के लिए डोमिसाइल नीति के लिए हटाने के लिए बात कही तो इस पर दमन किया गया है, इस पर कानूनी कार्रवाई की जा रही है शिक्षकों पर जो कि गलत है। लाठीचार्ज किया जा रहा है जो कि गलत है। ये सारे दमन नीति उसी उस समय सरकार भी जो कि अंग्रेज सरकार भी करती थी। आम सभाओं को प्रतिबंध लगा दिया, अभी भी देख रहे हैं शिक्षकों को प्रतिबंध लगा दिया, अखबारों पर जुर्माना लगाया गया, राष्ट्रीय नेताओं को गिरफ्तार किया गया। अभी भी देखते हैं छात्र नेता जितने भी हैं लोग भी बेगूसराय यहाँ से उठा उठा करके उसको नज़रबंद, इवन उनकी जो सैलरी है नहीं उनकी रोक लगा दिया गया। तो ये सारी चीज़ें अभी भी चल रही है कुछ हद तक। तिलक को राजद्रोह के आरोप में फंसा करके छः वर्षों के कारावास की सजा दी सुनाई गई, जो कि गलत था। आंदोलन के धीरे धीरे कमजोर, एक सेकंड कर मैंने ब्राइटनेस बढ़ा दी है ताकि आपको अच्छे से दिखे। तो तिलक को आंदोलन छः साल के लिए सजा सुना दी गई और आंदोलन को धीरे धीरे कमजोर पड़ता गया, लेकिन युवा राष्ट्रवादियों को आक्रोश बरकरार रहा बरकरार था। ये लोग अंग्रेज को अफसरों को हत्या करके उन्हें दमन का जवाब देना चाहते थे। अब देखिए कौन कौन लोग वो उसमें जो युवा वर्ग थे। सांप्रदायिकता का बीजारोपण कहाँ से हुआ? सांप्रदायिकता अंग्रेजों ने बंगाल विभाजन से प्रयोग में लाई गई सांप्रदायिकता की नीति को आगे बढ़ाते हुए 1906 में मुसलमानों, जमींदारों एवं नवाबों द्वारा ढाका में स्थापित ऑल इंडिया मुस्लिम लीग के गठन में भरपूर मदद की। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर मदद की कब की? तो मुसलमान जो आप एक क्वेश्चन भी आता है कि उन्नीस सौ छः में मुसलमान जमींदारों नवाबों का गठन कहाँ पर हुआ? तो ढाका में हुआ था, जो कि पहले ही इंडिया में था, ठीक है।
बांग्लादेश में भी पड़ता है, ढाका बांग्लादेश की राजधानी है। लीग ने बंगाल के विभाजन को जायज़ बताया। ये सारे देखिए, लीग ने मुसलमानों के लिए अलग पृथक अलग निर्वाचक मंडल की की जिसे उन्नीस सौ छह में सरकार ने मान ली। यानी सबसे पहले अलग मुस्लिम लीग की यानी जो ये डिमांड उठी थी उन्नीस सौ छह में, क्वेश्चन भी आता है कि मुसलमानों ने जो ढाका में स्थापित हुआ था, सबसे पहले मुस्लिम लीग ने मुसलमान के लिए अलग प्रांत और निर्वाचन के लिए स्थापना कब मांगी थी, तो उन्नीस सौ छह में, और उसको मान लिया गया सरकार के द्वारा उन्नीस सौ नौ में, तीन साल बाद। मान इसलिए लिया गया कि उनको वो फ़ायदा दिख रहा था। अब देखिए, आरक्षित सीटों से चुनकर के आने वाले आने वाले मुसलमान प्रतिनिधि सिर्फ अपने ही समुदाय के लोगों के हित एवं स्वार्थ की बात करने लगे। इसी इस समय पंजाब में हिंदू सभा नामक राजनीतिक गठन का किया गया। इसका विस्तार हिंदू महासभा महासभा के रूप में उन्नीस सौ पंद्रह में किया गया गया। दोनों दल परस्पर विरोधी भी विचारधारा रखने वाले थे, जिससे आगे चलकर के भारतीय राष्ट्रीय राष्ट्रीय आंदोलन सांप्रदायिक विचारों से कमजोर हुआ। ये इस तरह से फूट डालो राजनीति का फायदा अंग्रेजों को मिला। यहाँ पर हिंदू अपना संगठन बना करके अपने उन्नीस सौ पंद्रह तक वो संगठित कर रहे थे। उन्नीस सौ छः से लेकर के मुसलमान अपनी अलग सभा बना रहे थे। दोनों की विचारधारा अलग थी, दोनों की मांगें अलग थी। अतिवादी क्रांतिकारी, ये देखिए, ब्रिटिश सत्ता से असंतुष्ट युवा वर्ग में अतिवादी विचार भी पनपने लगा था। उसी समय जैसे खुदीराम बोस का ये चित्र दिख रहा है, ये सबसे छोटा वर्ग के, सबसे छोटे सोलह साल की एज में इन्होंने ये देखिए सारी चीज़ देखिए पढ़ेंगे। युवा वर्ग में अतिवादी विचार पनपने लगा। ये युवा वर्ग क्रांतिकारी आवश्यकता पड़ने पर हिंसा का रास्ता अपनाने को तैयार थे। खुदीराम बोस, जिनका पिक्चर है यहाँ पर आपको देखने को भी मिल रहा है, खुदीराम बोस राष्ट्रीय आंदोलन में बम की राजनीति का प्रारंभ करने वाले प्रथम व्यक्ति थे। तो अब क्वेश्चन भी आएगा, सबसे पहले बम के यानी कि उग्र का सबसे पहले कम उम्र में जो करने वाले कौन थे, तो खुदीराम बोस। ये क्वेश्चन आती है बार बार, एक बार फिर से बता देता हूँ। खुदीराम बोस भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन में बम की राजनीति का प्रारंभ करने वाला प्रथम क्रांतिकारी थे। तो पहले क्रांतिकारी कौन बने जो बम का उपयोग किए थे, वो है खुदीराम बोस। इनके पहले अपने उद्देश्य की प्राप्ति के लिए प्राप्त क्रांतिकारियों द्वारा पिस्तौल का भी इस्तेमाल किया गया था। खुदीराम बोस का मकसद था आज़ादी के लिए संघर्ष करने वालों को यातना देने वाले अंग्रेज यात्रियों को सबक सिखाना। मुजफ्फरपुर के जिला न्यायाधीश डी एच किंग्सफोर्ड की हत्या की जिम्मेदारी इन्हें इन्हें दी गई। इन्होंने गलती में गलती में किंग्सफोर्ड की जगह प्रिंस एल कैनेडी की बग्घी पर तीस अप्रैल तीस अप्रैल उन्नीस सौ आठ को बम फेंक दिया था, फेंक दिया।
बंगमी में सवार कैनेडी की बेटी घटनास्थल पर ही मर गई और अस्पताल में कैनेडी की पत्नी ने दम तोड़ दिया। खुदीराम बोस रातों रात मीलों पैदल चलकर बैनी रेलवे स्टेशन पहुँचे। वहाँ रातों रात मारने के बाद वो पहुँचे। जो कुछ लोगों द्वारा इस घटना को चर्चा चल रही थी कि जिस पर खुदीराम बोस अचानक बोल पड़े, क्या किंग्सफोर्ड नहीं मरा? लोगों के इन लोगों को इन पर शक हुआ और ये पकड़े गए। मुकदमा चलाकर कर इन्हें तीस ग्यारह अगस्त उन्नीस सौ उन्नीस सौ आठ को फांसी दी गई। देखिए, इतनी जल्दी सजा उसमें सुनाई जाती थी। आज के टाइम में जैसे कसाब को कब पकड़ा गया था, कब उनको साजी उनको फांसी पर चढ़ाया गया, आपको पता ही है। मुजफ्फरपुर बम कांड में एक नई राजनीतिक चेतना का आरंभ हुआ। इस घटना के संबंध में बाईस जून 1908 को केसरी के संपादक संपादकीय ने तिलक ने लिखा है कि उन्नीस अठारह सौ सत्तानवे को जब पूना में प्लेग कमीशन रेंट की हत्या चापेकर बंधुओं चापेकर बंधुओं द्वारा की गई थी, उसके बाद मुजफ्फरपुर बम विस्फोट की घटना तक कोई महत्वपूर्ण काम नहीं हुआ जो कि अधिकारियों का ध्यान प्रजा की तरफ खींचता। दोनों घटनाओं में काफ़ी अंतर है। अगर काम को साहसपूर्वक सही अंजाम देने की दृष्टि से देखा जाए तो चापेकर बंधुओं के काम को बंगाल की घटना से श्रेष्ठ कर माना ना होगा। चापेकर बंधु और बंगाल के क्रांतिकारियों के द्वारा की गई घटना हत्याओं का साधारण हत्याओं से भिन्न थी, क्योंकि अंजाम देने वाले समझते थे कि वे राष्ट्र हित में महत्वपूर्ण कार्य कर रहे हैं। एक सेकंड का टाइम दीजिएगा। यद्यपि मुजफ्फरपुर और पुणे इसी स्टोरी के फॉर्म में टर्म में सुनते रहिएगा। यद्यपि मुजफ्फरपुर और पुणे के दोनों घटनाओं का उद्देश्य एक ही थे तो लेकिन मुजफ्फरपुर की घटना का दृष्टिकोण व्यापक था, क्योंकि पूना प्लेग के कमिश्नर की हत्या का कारण पूना की अव्यवस्था और अत्याचार था, जबकि मुजफ्फरपुर की घटना का कारण बंगाल का विभाजन था। ये किससे प्रेरित था? तो बंगाल के विभाजन के उन्नीस सौ पाँच में होता, तो उन्नीस सौ छः में उन्होंने हत्या किया और उसके उन्नीस सौ आठ में उनको सजा सुना दी गई फांसी की। अब ये देखिए, पृथक निर्वाचक मंडल किसी खास धर्म जाति के लोगों का चुनाव अपने जाति या धर्म के लोगों का द्वारा किया जाना। सांप्रदायिकता किसे कहते हैं? तो किसी संप्रदाय द्वारा अपने राजनीतिक स्वार्थ को प्राप्ति के लिए धार्मिक भावनाओं का इस्तेमाल करना। गांधी का आगमन, इसके बाद होता है गांधी का, यानी 1908 से लेकर के 1915 तक कोई भी घटना का जिक्र नहीं किया गया है SCERT BTBC book में। अब सीधे।
चलिए पढ़ते हैं गांधी का आगमन। दक्षिण अफ्रीका में सत्याग्रह का सफल प्रयोग करने के बाद गांधी, महात्मा गांधी 1915 में भारत लौट रहे। गांधी जी ने अंग्रेज को नस्ल भेदी नीति के खिलाफ असहयोग आंदोलन चला करके दक्षिण अफ्रीका के लोगों को हक की लड़ाई लड़ी। दक्षिण अफ्रीका में उन्हें संघर्ष, उनके संघर्षों ने, उनकी सफलता ने भारत में उन्हें काफ़ी लोकप्रिय बना दिया था। सत्याग्रह शोषण एवं अन्याय के विरुद्ध अहिंसक तरीके से न्याय की मांग की। दक्षिण अफ्रीका में ये देख सकते हैं उनके पिक्चर दिया गया। ये है एम के गांधी अटॉर्नी, महात्मा गांधी, दक्षिण अफ्रीका में महात्मा गांधी। नस्ल भेद क्या था? शारीरिक रंग एवं बनावट के आधार पर लोगों के बीच में भेदभाव, जैसे गोरे और काले रंग के बीच में होता है। गांधी जी ने तत्कालिक परिस्थितियों को समझाने के लिए, समझने के लिए पूरे देश का दौरा किया और साबरमती आश्रम अहमदाबाद को स्थापित किया। साबरमती आश्रम कहाँ पर है? तो अहमदाबाद। गांधी जी ने के आगमन के समय भारत में होम रूल आंदोलन पूरे जोर शोर जोर पर था, लेकिन उन्हें उसमें शारीरिक नहीं हुए। वे होम रूल आंदोलन, ये आप बता सकता है होम रूल आंदोलन कब हुआ, तो कब के आसपास क्या था? तो 1915 का, क्योंकि उसी समय आए थे। वे होम रूल आंदोलन के इस विचार के विरुद्ध थे कि अंग्रेजों के कोई भी मुसीबत, कोई भी मुसीबत उनके लिए अवसर है। इसी राजनीति के तहत, इसी राजनीति के तहत होम रूल आंदोलन छोड़ छेड़ा गया था। गांधी जी नरमपंथी राजनीति में भी आस्था नहीं रखते थे और गांधी जी सिर्फ सत्याग्रह में विश्वास रखते थे, यानी वो ना नरमपंथ थे ना ही गरमपंथ थे। कई बार क्वेश्चन भी आता है। वे किसी भी संगठन में अपनी शर्तों में शामिल होना चाहते थे। भारत में सत्याग्रह का प्रथम प्रयोग कहाँ हुआ? तो चंपारण में एक क्वेश्चन आता है। ये देखिए टॉपिक का विशेष पढ़ेंगे। गांधी जी ने राष्ट्रीय आंदोलन को मुख्यधारा से जुड़ने के के पहले राजस्थानी समस्याओं को चंपारण से लेकर के चंपारण, बिहार, अहमदाबाद, खेरा में आंदोलन का नेतृत्व किया। चंपारण और खेरा तो किसानों का आंदोलन था, लेकिन अहमदाबाद औद्योगिक आंदोलन औद्योगिक मजदूरों से संबंधित था। सबसे सफल कहानी विस्तार बिहार के चंपारण की है। उन्नीसवीं सदी के आरंभ में चंपा में चंपारण के किसानों के साथ अंग्रेज बगान मालिकों ने एक समझौता किया। इस फैसले के तहत बगीचे के तीन कट्ठे यानी कि तीन बटे बीस भाग में किसानों को नील की खेती अनिवार्य रूप से करनी पड़ती थी। अब नील खेती क्या होती है? तो गांजा, भांग, ये सारी चीज़ें, मतलब नशीली चीज़ों का करना पड़ता था, क्योंकि ये सारी चीज़ें जब ये नशीली चीज़ें यहाँ से उत्पादित की जाती थी तो वहाँ का ज़मीन जो होता तीन कट्ठा अगर वो बीस कट्ठे में जाई जाती थी तो नेक्स्ट ईयर वो कोई भी उपज नहीं होती थी, कोई भी गेहूँ या खाद्य वहाँ पर उपज नहीं होती थी। और ये नशीली चीज़ें, एक तो ज़मीन बंजर हो जाता था और दूसरा नुकसान होता था ये सारे नशीले चीज़ें पदार्थ होती थी, अंग्रेज ब्रिटिश अपने अपने देश लंदन या ले जाते थे, तो वहाँ पर ठंड ज़्यादा होने के कारण वहाँ पर वो सेवन करते थे।
तीन कठिया इसे ही इसे ही तीन कठिया पद्धति भी कहते हैं, लेकिन उन्नीसवीं सदी के अंतर में जर्मनी के रासायनिक प्रयोग रंगों से ने नील की मांग को अंतर्राष्ट्रीय व्यापार से बाहर कर दिया। किसान नील की मांग घट जाने के कारण खेती नहीं करना चाहते थे, लेकिन अंग्रेज बागान मालिकों ने समझौते से मुक्त करने के लिए कई ही तरह की अनुचित शर्तें रखी। किसानों के विरुद्ध तंगहाली के बावजूद अंग्रेज तम जमींदार किसानों को लूटते रहे। चंपारण के किसानों को जमींदारी के चंगुल से मुक्त करने के लिए जब राजकुमार शुक्ल ने, ने कांग्रेस के लखनऊ अधिवेशन में गांधी जी से चंपारण आने का आग्रह किया। ये क्वेश्चन आती है कि किसने बुलाया था चंपारण, तो राजकुमार शुक्ल ने। कब बुलाया था, कहाँ पर, तो कांग्रेस अधिवेशन लखनऊ में। लखनऊ कहाँ पर है, तो आपको पता है यूपी की राजधानी है, ठीक है। गांधी जी जब, आपको समझ आ रही होगी, गांधी जी जब किसान की समस्याओं को समझने के लिए चंपारण पहुंचे तो कमिश्नर ने उन्हें वापस जाने का आदेश दिया, लेकिन गांधी जी इसे मानने से इनकार कर दिया और किसी भी दंड को भुगतने का फैसला किया। मतलब कोई भी दंड दे दीजिएगा मैं नहीं जाऊंगा वापस। और ये देख सकते हैं गांधी जी का यहाँ पर फोटो जो कि ब्लैक एंड वाइट उसमें आती थी, और ये चंपारण में गांधी में, उसमें ये सारी चीज़ें इतना सुविधा नहीं थी टेक्नोलॉजी की कलर फोटो लिया जा सके। भारत सरकार गांधी जी को तब अब तक विद्रोही नहीं मानती थी, यानी जब वो भारत सरकार ये चले थे तो वो भारत सरकार नहीं क्या कह सकते हैं, मतलब अंग्रेज सरकार, अंग्रेज ये लोग नहीं मानते थे कि विद्रोही हैं, इस मुद्दे को तूल नहीं देना चाहते थे और इसे स्थानीय प्रशासन को अपना आदेश वापस लेकर के गांधी जी को चंपारण के गांव में जाने की छूट देने दी। चम यहीं पर गलती कर दी अंग्रेज, यहाँ पर जो छूट मिला, नहीं तो फिर और भी कुछ होती। गांधी जी अपने सहयोग सहयोगी जैसे बिरजू कुमार, कौन कौन सहयोगी, ये क्वेश्चन आता है, ब्रज किशोर प्रसाद, राजेंद्र प्रसाद जो कि बाद में राष्ट्रपति भी बने, महादेव देसाई, बी जे पी कृपलानी और बिहार के अन्य स्थानीय नेताओं के साथ घूम घूम कर उनकी समस्याओं को समस्याओं को जानने का प्रयास किया, जिसमें सबसे ज़्यादा फेमस हुए राजेंद्र प्रसाद और जे बी कृपलानी। जानने का प्रयास किया और बयान दर्ज किए कराते। सरकार ने भी मामले को छानबीन के कमेटी के गठित के सदस्य गांधी जी को बनाया। गांधी जी सही आयोग को समझाने में सफल रहे। तीन कठिया व्यवस्था समाप्त हो और बगान के मालिकों द्वारा अवैध रूप से वसूल रकम वापस की जाए। बगान मालिक 25% रकम वापस करने पर सहमत हुए। गांधी जी मान गए, क्योंकि उनकी नज़र में ये भी माँ बगान मालिकों के लिए बहुत बेइज्जती हुई, जो कि बाद में कारगर सिद्ध हुई। शर्मिंदगी में एक दशक के बाद बाद ही, यानी एक दस साल के बाद ही बगान मालिक चंपारण छोड़ कर चले गए। कहाँ चले गए आपको पता है, सभी ये लोग मगान जो बगान के मालिक सब लोग यू राजस्थान के रहने वाले थे। चंपारण की सफलता के बाद अहमदाबाद के मजदूरों ने भी मदद मांगी। चंपारण की सफलता देखने के बाद अहमदाबाद के मजदूर के मिल जो थे उन्होंने मदद मांगी। वे विश्व युद्ध के कारण बढ़ती महंगाई को लेकर के वेतन वृद्धि की मांग कर रहे थे, लेकिन मिल मालिक मजदूर की मांगों पर ध्यान नहीं दे रहे थे। गांधी जी ने शांतिपूर्वक हड़ताल का सुझाव दिया, लेकिन बगैर वेतन के मजदूर लंबे समय तक हड़ताल नहीं कर सकते थे। इस परिस्थिति को गांधी जी ने स्वयं भूख हड़ताल पर बैठने का निर्णय लिया। गांधी जी की भूख हड़ताल से घबरा कर मालिक ने मजदूरों का वेतन बढ़ाने का निर्णय लिया। गांधी जी ने राष्ट्र भारतीय राष्ट्रीयवादियों का सत्याग्रह का शस्त्र बना, यानी कि उनका शस्त्र सबसे बड़ा क्या बना, तो भारतीय राष्ट्रवादियों का सत्याग्रह। सत्याग्रह यानी बिना लड़े बिना कुछ किए हुए शांतिपूर्वक हड़ताल और उपवास के माध्यम से अंग्रेजों के साम्राज्यवाद का राष्ट्रवादियों को से डट कर मुकाबला करेंगे। ये देखिए चंपारण में जो उन्होंने वक्तव्य कहा था, मोतिहारी में अपने प्रवेश का कमिश्नर द्वारा पाबंदी लगाए जाने पर संबंधित सरकारी आदेश के उत्तर में मोतिहारी के जिला अधिकारी को 6 अप्रैल 1917 को गांधी जी ने अपने पत्र में स्पष्ट शब्दों में कहा कि सार्वजनिक हित और जिम्मेदारियों की भावना में विश्वास रखते हुए उनके लिए चंपारण छोड़ना संभव नहीं है। किसके लिए? तो सार्वजनिक हित और उस जिम्मेदारी की भावना में विश्वास रखते हुए चंपारण छोड़ना उनके लिए हित संभव नहीं है। सरकारी आदेश के उल्लंघन के लिए सरकार उन्हें जो भी सरकार सजा देगी उसे मानने के लिए सहर्ष से तैयार है। मैं मतलब आप सरकार जो भी है, अंग्रेज सरकार आप हमें जो भी सजा देंगे हम सहर्ष स्वीकार हैं, लेकिन हम चंपारण छोड़कर नहीं जाएंगे। क्यों नहीं जाएंगे? तो सार्वजनिक सार्वजनिक हित और जिम्मेदारी की भावना को रखते हुए। अब नेक्स्ट है, सीधे आती है उन्नीस सौ पंद्रह सत्रह के बाद उन्नीस सौ उन्नीस की घटना आती है, जो कि जलियांवाला हत्याकांड। ये सारे जो पिक्चर आपको दिख रहा होगा कितने नरसंहार किया गया था, ये बुक में नहीं मेंशन है किसके द्वारा किया गया है। देखिए रोलेट सत्याग्रह, रोलेट सत्याग्रह के कारण ही ये सारी चीज़ें हुई थी। यानी इसमें ये था कि बिना हम आदेश के बिना कुछ भी अगर हमको शंका है तो आपको उठा करके जेल डाल देंगे और कई कितने समय तक रखेंगे ये भी नहीं बताएंगे। और इसमें विश्व युद्ध खत्म होने के कगार पर थी। उन्नीस सौ उन्नीस में, उन्नीस सौ अठारह में विश्व युद्ध खत्म हो गया था। अभी चलते हैं, चर्चा करते हैं। राष्ट्रीय आंदोलन में प्रवेश के साथ ही जहां गांधी जी ने चंपारण, खेरा और अहमदाबाद के आंदोलन के माध्यम से लोगों के विरोध के लिए सत्याग्रह का आदेश संदेश दिया, वहीं प्रथम विश्व युद्ध के बाद उपजे असंतोष को दबाने के लिए अंग्रेजों ने दमन का सहारा लिया। ये जितने भी असहयोग का था, दमन यानी कि उसको दबाने की कोशिश किया। उन्होंने मार्च 1919 में रोलेट एक्ट का नामक कानून बनाया, जिसमें संदेह के आधार पर किसी भी व्यक्ति को अनिश्चित समय तक गिरफ्तार किया जा सकता था। ये बहुत बड़ा बेकार सा कानून था रोलेट, जिसको काला कानून के नाम भी जाना जाता है। यानी कि संदेह के आधार पर समझ लो किसी को आजीवन भी कारावास दिया जा सकता है, जो कि गलत था। गांधी जी ने रोलेट एक्ट के विरुद्ध 6 अप्रैल उन्नीस सौ यानी एक महीने के बाद ही 1919 को राष्ट्रीय अपमान दिवस के रूप में मनाने का निर्णय लिया।
बहुत तेज थे। राष्ट्रव्यापी विरोध एवं प्रदर्शन की हुए। इसी क्रम में पंजाब के दो नेताओं सैफुद्दीन किचलू, कौन है? सैफुद्दीन किचलू और सत्यपाल को गिरफ्तार कर लिया गया। किनको गिरफ्तार किया गया? तो क्वेश्चन आता है कि भारत रोलेट एक्ट के विरुद्ध किनको पंजाब में गिरफ्तार किया गया? तो सैफुद्दीन किचलू और सत्यपाल को। पंजाब के लोगों के विरोध के प्रदर्शन के लिए, लिए तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को बैसाखी के दिन बड़ी संख्या में जलियांवाला बाग हत्या अमृतसर में जमा हुए। लोकसभा कर रही थी, पुलिस ने बिना चेतावनी दिए भीड़ पर गोली चलाने शुरू कर दी। सैकड़ों लोग मारे गए, हजारों की संख्या में घायल हुए और सारे देश में इस घटना को आंदोलित कर दिया गया। इस घटना के जो कराया गया था जनरल डायर के द्वारा ये घटना किया गया था, डायर, जनरल डायर। और इस घटना के कारण ही जो रविन्द्रनाथ टैगोर है, आपने ये देख सकते हैं, आगे हम पढ़ेंगे। और केसरी हिंद जो है आपको महात्मा गांधी ने अपनी उपाधि को त्याग दिया था जो उनको मिला था। खिलाफत आंदोलन जो उसके बाद चली थी, खिलाफत आंदोलन के जो कर्ता धर्ता थे मोहम्मद अली और शौकत अली। प्रथम विश्व युद्ध में पराजय के बाद तुर्की के खलीफा के पद से हटा दिया गया था। दुनिया के अन्य हिस्सों में मुसलमानों की तरफ भारतीय मुसलमानों की ओटोमन साम्राज्य के पवित्र इस्लामिक स्थलों पर खलीफा का नियंत्रण भी देखना चाहते थे। यानी इसका निर्णय क्या था कि खलीफा का निर्णय चाहते थे। भारतीय मुसलमानों में अली मोहम्मद अली और शौकत अली के नेतृत्व में अंग्रेजों की वादा खिलाफी के विरुद्ध जो कि वादा इनको किया गया था, अलग हम राज्य देंगे, अलग सारे सुविधा देंगे, उन्नीस सौ उन्नीस में उनको खिलाफी किया उनकी किसने किया था? तो अंग्रेजों ने। तो इसके खिलाफ इन्होंने मोहम्मद अली और शौकत अली ने नेतृत्व इनका किया था भारतीय मुसलमानों के लिए। और गांधी जी ने इसे हिंदू मुस्लिम एकता का अवसर के रूप में देखते हुए जलियांवाला बाग हत्याकांड के खिलाफ खिलाफत के मामले के मामले के में हुए अत्याचार के विरुद्ध असहयोग आंदोलन चला करके स्वराज की मांग का आह्वान कर दिया। यानी हिंदू एकता को अवसर ये देखें और एक कर करके एक ही मांग कर रख दिया कि स्वराज हमें चाहिए। खलीफा क्या होता है? मुसलमानों के धार्मिक एवं राजनीतिक रूप से प्रधान व्यक्ति। उन्हें अगस्त 1920 में गांधी जी के नेतृत्व में असहयोग आंदोलन जो चलाने का निर्णय ले लिया गया। असहयोग आंदोलन के दरमियान सरकारी पदवियों को छोड़ने का निर्णय लिया गया। रविन्द्रनाथ टैगोर ने नाइट नाइटहुड की उपाधि त्याग दी और गांधी जी ने केसरी हिंद की उपाधि त्याग दी। चुनाव का चुनाव का मतदाताओं का द्वारा बहिष्कार किया गया। वकीलों ने न्यायालय छोड़ने का आह्वान किया। मोतीलाल नेहरू जो कि जवाहरलाल नेहरू के पिता थे, जेपी, ठीक है, सी आर दास, गोपा, राजा गोपालाचार्य, शौकत आसफ अली, देख सकते हैं काफ़ी टाइम हो गया, मैं रात में अभी वीडियो बना रहा हूँ आपके लिए। तो जल्दी अगर अच्छा लग रहा है लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। तो इसके बाद हम इस वीडियो को नेक्स्ट लाएंगे, जब नेक्स्ट पार्ट में लाएंगे, क्योंकि दो एक पार्ट ऑलरेडी बन चुका है, आप उसको देख सकते हैं। इसको हम वाइंड अप करते हैं। केसरी इंद्र ने स्वीकार कर दिया। उसके बाद वकीलों ने न्यायालय छोड़ने का आह्वान किया। मोतीलाल नेहरू, जे सी आर दास, राजगोपालाचार्य, आसफ अली ने, ने वकीलों ने वकालत छोड़ दी। विद्यार्थियों ने स्कूलों एवं कॉलेजों कॉलेजों को छोड़ दिया। लोगों ने विदेशी वस्तुओं को बहिष्कार कर दिया। विदेशी वस्त्रों को होली जलाई। एंग्लो ने आयातित वस्त्रों की यात्रा मात्रा में भारी गिरावट हुई। पूरे देश में जनता आंदोलित हो उठी। अब जग भागीदारी, ये सारी चीज़ें जिसे हम पढ़ेंगे आंदोलन में महिलाओं की भागीदारी, मजहूल हक जो स्टेडियम है उसके बारे में। उसके बाद हम पढ़ेंगे नेक्स्ट वीडियो में दांडी मार्च जो कि उन्नीस सौ तीस में हुई थी। उसके बाद फिर भारत छोड़ो आंदोलन उन्नीस सौ बयालीस के बारे में जानेंगे। उसके बाद हम ये सारी चीज़ें जानेंगे बिहार में अस्सी से के स्थान पर क्या हुआ था। क्वेश्चन स्वतंत्रता से संबंधित जितने भी ये देख सकते हैं। और उसके बाद हम ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन हम करेंगे। इसके बाद ये नेक्स्ट पार्ट में हम कंप्लीट कर देंगे सारे भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन। तो अगर वीडियो अच्छी लगी लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब करिएगा। और भी जैसे कंटेंट है, जैसे कि मैथ्स और रीजनिंग के लिए किरण बुक का जो छः सेट मैंने कवर कर दिया है, टोटल बीस सेट है। तो जीरो लेवल का मैंने बताया है, उसको जाकर के आप प्ले लिस्ट जाकर दे सकते हैं, कैसे देखना है देख मैं बता देता हूँ। ये देखिए हमारा ये चैनल है और ये चैनल का नाम है A to Z live growing India के नाम से आपको चैनल मिल जाएगा। और four point nine three subscriber है और भी इसको कॉपी करने की कोशिश किया जा रहा है लोगों के द्वारा, तो नो डाउट कॉपी नहीं होगा। तो ये आपका है वन सिक्स और ये आपका है पूरा कंटेंट जो कि आपको मैथ्स रीजनिंग के लिए आप ये दे सकते हैं। तीन लेक्चर, तीस लेक्चर लिया गया। और भारतीय एस सी आर टी के बुक्स इसमें सिक्स क्लास और एट क्लास का बुक्स इसमें कवर किया गया है। सेवन क्लास का ई वी एस का देखिए थ्री से फाइव तक का आप उसको भी दे सकते हैं। हिंदी और इंग्लिश के लिए जो लोग आप पढ़ना चाहते हैं जो कि पेपर वन क्वालिफाइंग नेचर है, यहाँ से देख सकते हैं। और ये फोर्टी फाइव डेज में आप क्या कर सकते हैं, ये सारी चीज़ें आपको कंटेंट यहाँ से देखने को मिल जाएगी। पी डी एफ आपको यहाँ पर मिल जाएगा। जैसे आपको अगर आपको पी डी एफ चाहिए लाइक ये सारी चीज़ें जैसे कंटेंट आपको दिखा देता हूँ। अगर आपको पी डी एफ चाहिए तो यहाँ से जाकर के ई वी एस का पी डी एफ आपको मिल जाएगा। अगर वीडियो देख करके आप बनाना चाहते हैं वीडियो दे सकते हैं। ई वी एस का थ्री से फिफ्थ तक का आपको पी डी एफ मिल जाएगा, जो कि आपको इस नंबर पर कॉन्टैक्ट कर लीजिएगा seven nine zero three eight one three eight one two double five three four, इस पर कॉन्टैक्ट कर करके आप पी डी एफ ले सकते हैं। और ई वी एस का साथ में ज्योग्राफी का आपको कंटेंट मिल जाएगा, पॉलिटी का, हिस्ट्री का मिल जाएगा, इकोनॉमिक्स का आपको कंटेंट मिल जाएगा। और जितने भी आपको N C R T E V S का आपको नोट्स मिल जाएगा। तो ये सारी चीज़ें सिक्स टू एट तक आप जितने भी लेक्चर हैं आप ले सकते हैं। सिक्स से ट्वेल्व तक आप ज़रूर से देख करके जाइए एस सी आर टी, बाकी जहाँ भी क्लासेस करते हैं और प्रैक्टिस सेट करते हैं आप देख सकते हैं। ये देखिए मैथ्स और रीजनिंग के लिए जीरो लेवल से मैंने सारे आपको बताया है, जा करके आप देख सकते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब करिएगा। Have a nice day.